Hi everyone, this is VersatileAnamika, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब बढ़िया होंगे। गाइस आज मैं Anushka Sharma की inspired makeup look की हूँ जो Ae Dil h muskil movie की है एंड काफ़ी सिंपल है, आप क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे मैं फेस क्लीन कर रही हूँ। आपको एक वेट टिश्यू लेना है, उससे अच्छी तरह से आपको फेस क्लीन कर लेना है। फेस वॉश के बाद का ये स्टेप है, सबसे पहले फेस वॉश करना है आपको एंड नेक्स्ट ये करना है। इसके बाद आपको अच्छी तरह से रोज़ वाटर या टोनर कोई भी है फेस पे स्प्रे कर लो। मैं रोज़ वाटर ही टोनर के जगह पे करती हूँ क्योंकि सबसे बेस्ट टोनर यही होता है। एंड इसके बाद मैं नेक्स्ट वाव का एप्पल साइडर विनेगर मॉइस्चराइज़र है उसे पूरे फेस में अप्लाई कर रही हूँ। मॉइस्चराइज़र अच्छी तरह से अप्लाई अप्लाई करना चाहिए क्योंकि क्रैक नहीं होता है, फटाफट सा फाउंडेशन नहीं दिखेगा आपको। ऐसे ही विंटर का टाइम आ गया एंड फाइव मिनट का वेट करना चाहिए। जब तक हम फाइव मिनट का वेट कर रहे हैं तब तक गाइस यहाँ पे आईब्रो फिल कर ले रहे हैं। यहाँ मैं इस क्लियर का केक ली हूँ, आईब्रो केक। अगर आपके पास आईब्रो केक नहीं है, आईब्रो तो आप आई शेडो ले सकते हो कोई भी डार्क ब्राउन कलर का एंड उससे आईब्रो डिफाइन कर सकते हो। एंड इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं कंसीलर ली हूँ, स्विस ब्यूटी की कंसीलर है, इससे मैं आईब्रो को शार्प दिखाने के लिए इन्हेंस कर रही हूँ अच्छी तरह से। एंड इसे मैं एक बिल्कुल फ्लैट ब्रश ली हूँ पतला सा एंड उससे आराम आराम से अच्छी तरह से आपको ऊपर नीचे दोनों तरफ से आईब्रो इन्हेंस कर लेना। एंड इसके बाद ब्रश की मदद से मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर जो होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा होता है तो अच्छी तरह से नहीं होता है, आईब्रो का शेप जो होता है वो भी बिगड़ जाता है। तो इस वजह से ब्रश की मदद से आप करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इन लोग का जो आईब्रो होता है वो थोड़ा सा आर्च शेप में होता है तो अच्छी तरह से आप आईब्रो, मेरी तो थ्रेडिंग नहीं हो रखी थी तो नहीं की। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं प्राइमर लगाई थी बीच में, वो क्लिप डिलीट हो गया है। प्राइमर आपको लगाना है। एंड इसके बाद मेबलिन फिटमी की मैं अपने सेम फेस कलर का, जैसा आपका फेस का कलर है वैसे ही कलर का मैं यहाँ पे वो फाउंडेशन ली हूँ क्योंकि उन लोग का मेकअप जो है काफ़ी सटल है, हाईलाइट दिख रहा है फेस लेकिन मेकअप काफ़ी सटल है। तो यहाँ पे कंसीलर लगा रही हूँ मैं जहाँ जहाँ हाईलाइट पॉइंट है, तो आइज़ के नीचे, आइज़ के ऊपर आई मेकअप के लिए एंड यहाँ जॉ लाइन के पास भी, नोज़ के ऊपर, जहाँ जहाँ मतलब हाईलाइट पॉइंट है हमारा अच्छी तरह से कंसील कर ले क्योंकि उनका हाईलाइट दिख रहा है बट फाउंडेशन जो है काफ़ी सटल सिंपल है। तो ऐसे ही आपको करना है। एंड इसके बाद मैं क्रीम कंटूर कर रही हूँ यहाँ, यहाँ पे क्योंकि विंटर का टाइम है तो जितना हो सके आप क्रीम वाली चीज़ें यूज करो तो मेकअप नेचुरल लुक देता है, अच्छा रहता है। तो मैं यहाँ पे क्रीम कंटूर कर रही हूँ, नायका का ये स्टिक है, उससे अच्छी तरह से आप, उन लोग का कंटूर जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है तो कॉन्टूरिंग आप अच्छी तरह से किया करो। वो देखो यहाँ पे आपको ब्लेंड करना है डैब डैब करके ब्यूटी ब्लेंडर से, देखना आप खुद ही कितना अच्छा लुक आता है कॉन्टूरिंग का।
देखो खुद ही, एक शैडो देना होता है हमें, शैडो आ गया तो अच्छा लगता है फेस पे, नहीं तो पूरा फेस वाइट वाइट राउंड सा लगता रहता तो अच्छा नहीं होता। मेरे फेस पे तो वैसे ही कॉन्टोरिंग की ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि मेरा राउंड सा फेस है। एंड इसके बाद मैं जल्द से जल्द ए पर्पल का बनाना पाउडर है, उससे मैं सेट कर ले रही हूँ, जो भी फाउंडेशन लगाई हूँ, फाउंडेशन वाले जगह पे, कॉन्टोर वाले जगह पे नहीं। एंड उससे मैं एक ब्रश लेके क्लीन कर ले रही हूँ, थोड़ा ज़्यादा ही लगा लेती एंड उसके बाद क्लीन कर ली हूँ लॉन्ग टाइम के लिए। एंड आई मेकअप इसमें मेन रोल जो है इस मेकअप का वो आई मेकअप ही, ही है, क्योंकि जिनका जिन्हें मतलब ज़्यादा डार्क आईलाइनर काजल पसंद है तो उनके लिए काफ़ी बेस्ट है ये। यहाँ पे ब्राउन शेड ले रही हूँ एंड पूरे आई लिड पे मैं अच्छी तरह से प्लेस कर ले रही हूँ ब्राउन शेड लेके, लाइट ब्राउन। एंड उसे एक ब्रश की मदद से वहाँ हार्स क्रीज एरिया पे हार्स लाइन ना दिखे तो अच्छी तरह से आपको ब्लेंड कर लेना है। काफ़ी सिंपल है, बिगनर भी कर सकते हैं। एंड इसके बाद आपको एक फ्लैट ब्रश मैं ली हूँ, यहाँ पे डार्क ब्राउन कलर लेना है एंड जितना दूर में मैं हम आईलाइनर लगाते हैं यानी हाफ आईलिड पे आपको अप्लाई कर लेना है अच्छी तरह से। मैं इसे अप्लाई कर ली हूँ एंड उसे भी एक जितना हो सके थोड़ा डार्क करके ले लेना है एंड उसे भी आपको एक स्मॉल ब्रश ले लेना है, ब्लेंडर ब्रश, एंड उसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है ताकि हार्श लाइन जो ऐसा ना दिखे कि वो अलग है वो अलग है। देख रहे हो आप, मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ दोनों को। ब्लेंड कर लो आप अच्छी तरह से लेके, पूरे में नहीं लगाना है, हाफ में ही, लेकिन वो लाइन जो हार्श लाइन होता है वो नहीं दिखना चाहिए। ब्लेंड करके एंड नेक्स्ट यहाँ पे दोनों आइज में मैं कर ली हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट यहाँ पे आईलाइनर लगा रही हूँ। आईलाइनर उनका लगा हुआ है, इसी तरह से दिख रहा है। अब उन लोग का तो प्रोफेशनल मेकअप काफ़ी बड़े बड़े मेकअप आर्टिस्ट करते हैं, बट यहाँ पे मैं सेम वही क्रिएट करके आपको दिखा रही हूँ। आईलाइनर आप लगा लो अच्छी तरह से, थिक आईलाइनर, विंग नहीं है उस उनमें तो विंग आप नहीं लगा क्रिएट करना है विंग आपको, बिल्कुल नॉर्मल ही आईलाइनर। यहाँ पे मैं थिक आईलाइनर थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ अच्छी तरह से। एंड उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे देखो आईलाइनर लगा ली हूँ। अब काजल एलिटिन का ये काजल है, काजल लेके काफ़ी थिक काजल आपको लगाना है अच्छी तरह से, पहले पूरे वाटर लाइन पे एंड नीचे भी, वाटर लाइन के नीचे भी अच्छी तरह से आप काजल अप्लाई कर लो। एंड उसको एक स्मचर ब्रश लेना है आपको एंड अच्छी तरह से स्मच करना है। देखना अभी मैं पहले पूरे में काजल अच्छी तरह से अप्लाई कर ली हूँ, थोड़ा सा ब्राउन शेड ली हूँ यहाँ पे एंड एक स्मचर ब्रश से आपको स्मच कर लेना है। गाइज मुझे तो ये लुक बहुत ज़्यादा पसंद आए, आप लोग को कैसी लगी बताना ज़रूर कमेंट करके। एंड हाँ, लाइक शेयर प्लीज़ किया करो, आप लोग की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा मुझे ज़रूरत है अभी इस टाइम पे। एंड यहाँ पे देख लो आप अच्छी तरह से I look भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। मेरे ऊपर इस तरह का मेकअप काफ़ी अच्छा लगता है मुझे खुद भी। यहाँ पे मैं गोल्डन सिमर ली हूँ, बिल्कुल हाइलाइटर में से ही ले लो या कहीं से, एंड इनर कॉर्नर पे आपको वहाँ पे लगाना है हाईलाइट होने के लिए, उनमें लगा हुआ था, गौर से देखो तो आप। एंड ब्लश यहाँ पे लगा रही हूँ, ब्लश भी काफ़ी सटल लगाना है, ऐसा नहीं पिंक पिंक बहुत ज़्यादा दिखे। कॉन्टोर जहाँ पे की उससे थोड़ा ही ऊपर करके अच्छी तरह से आपको वहीं पे करना है, ब्लश लगाना है। एंड इसके बाद हाईलाइटर लगा रही हूँ मैं।
मेबलिन का हाइलाइटर है, क्योंकि उनका फेस जो है हाईलाइट दिख रहा है, पूरा हाईलाइट पॉइंट। तो हाइलाइटर अच्छी तरह से अप्लाई कर ले रही हूँ। एंड इसके बाद ब्राउ बोन को भी हाईलाइट कर ली हूँ हाइलाइटर लगा के एक स्मॉल ब्रश की मदद से। एंड यहाँ पे मैं आई लेसेस कर आई लेसेस नहीं लगा रही हूँ, जो रियल लेस है हमारा उसे कर्ल कर रही हूँ। एंड इसके बाद दो दो कोट करके यहाँ पे मस्करा आपको अप्लाई कर लेना है। फॉल्सिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि उनमें ऐसा लग रहा है, लगा भी है अगर फॉल्सिस तो काफ़ी नेचुरल वाला लगा हुआ है, तो उतना काम हमारा कर रहा है। दो बार करके अगर आप मस्करा लगा रहे हो तो हो गया। एंड यहाँ पे लिप लाइनर मैं ड्रॉ कर रही हूँ अच्छी तरह से लिपस्टिक लगाने के लिए। एंड पीच सेट एक देख रहे हो, इसी सेट में वो लगा रखी है लिपस्टिक, पिंक पीच सा लग रहा है, तो ऐसे ही मैं लगाई हूँ बेबी पिंक टाइप, तो लगा ली हूँ ये लिपस्टिक। एंड इसके बाद नॉर्मल हेयर स्टाइल कुछ है नहीं। लिपस्टिक लगाने से पहले मैं लिप लाइनर इसलिए लगाती हूँ, लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ ताकि एक फ्रेम मिल जाए हमारे होठ को। और मेरी लिप्स तो काफ़ी पतली है, वैसे उनकी भी इसी टाइप है शायद, मिलता जुलता थोड़ा सा। तो यही था आज का लुक। आई होप आप लोग को पसंद आई हो। गर्ल्स लोगों के लिए तो काफ़ी बेस्ट है एंड मैरिड भी इन्हें क्रिएट कर सकते हैं क्योंकि मैं तो मैरिड हूँ। पर्सनली मुझे इस टाइप का मेकअप काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए लॉट्स ऑफ लव एंड हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.